नमस्ते दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लाए हूँ एक नहीं सी थाला पोशी की डिजाइन तो ये थाला पोशी में बैंना आप लोगों को सिखाऊंगी step by step तो मैं पहले इसमें pink के shaders में ये आप लोगों को बनाना सिखाऊंगी तो मैंने जैसे पहले मैं डार्क कलर यूस करूंगी तो डार्क कलर पहले हम लोग बनाएंगे तो स्टार्ट करते हैं तो मैंने काटा भी ले लिया है ठीक है तो पहले हम लोग गार्ट बना लेते हैं हम लोग उन् modular बना लिया दिख सकते हैं अभी हम लोग इसमें चेन बनाएंगे एक दो तीन । चार पाच छह अभी साथ आठ आठ चेन हम लोग उन्ने बना लिये है अभी जो firmsh chain लिया था इसके अदर हम लोग इसको जॉइन कर लेंगे ठीक है अंदर से हम लोग जॉइन कर लेंगे दिख रहा है अप लोग का हम लोग ने जॉइन कर लिया ठीक है अभी यह हम लोग का डाउंड हो गया दिख रहा है अभी यहां पर हम लोग एक दो तीन चेन ले लेंगे ठीक है अभी यही पर हम लोग और मतलब एक डबल कोशेट, दो डबल कोशेट, तीन डबल कोशेट, चार डबल कोशेट, पांच डबल कोशेट, ऐसे करके यहाँ पे और पंदरा चाहिए, मतलब टोटल मिला के जो फर्स लिया था उसको मिला के ट्वेंटी वन चाहिए हम लोगों, तो पहले मैं वो बना लेती ह ठीक है तो पहले मैं यह बना लेती हूं लाइन तो देखिए दोस्तों हम लोगोंने यह राउंड कम्प्लीट के लिए हैं आपर 21 डबल कोशेट है अभी इसको हम लोग जोईन के एक दो तीन तीसरे लाइन पर हम लोग इसे जोईन कर लेंगे ठीक है फिर एक दो तीन चेन ले स pl गाने के बास हम लोग जो नेट है इसमें हम लोग एक और डबल कोशेट है फिर एक चेन गैफ फिर नेक्सünde में पिर यह राउंड कम्प्लीट कर देंगे एक चेन का गैप और एक डबल कोशेट ठीक है तो देखिए दोस्तो मैंने ये complete कर ली है और मैंने ये chain भी ले लिया है यहापर अभी हम लोग एक दो तीन तिसरे line पर हम लोग इसको join कर देते हैं ठीक है यह देखिए मैंने join कर लिया है अभी हम लोग एक दो तीन chain लेंगे ठीक है फिर next में जो है यहाँ पर हम लोग फिर से एक डबल कोशिक लेंगे देख पार है फिर हम लोग फिर से यह जो है इसके उपर यहाँ पर जो है गैप इसके अंदर से हम लोग एक बार डबल कोशिक लेंगे फिर यहाँ से यह जो गैप है इस गैप से और एक बर यहां से यह देख सकते हैं यह जो गया पर यहां पर इसके अंदर यहां पर एक बर लेंगे फिर यहां पर एक बर ऐसे करके हम लोग यह राउंड कम्प्लेट करेंगे तो पहले मैं यह राउंड कम्प्लेट कर लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाऊंगी देखिए एक थोड़ा उपर है एक नीचे ऐसे करके यह राउंड कम्प्लेट होगा तो देखिए दोस्तों मैंने यह कम्प्लेट कर लिया है अभी इसको हम लोग जोइन कर लेंगे देखिए यह राउंड बन गया है अभी इसमें हम लोग एक जहां पर हम लोग ने लिया है वहां से यहां पर इसे तीन तीसरे लाइन पर हम लोग ऐसे करके बनाएंगे ठीक है डबल कोशेट तीन चार पाच छे दिख रहा है आप आपको छे साथ और एक आठ फिर एक दो तीन तीसरे लाइन पर हम लोग इसको जोइन कर देंगे अब यहां पर से फिर जहां पर लिया है एक दो तीन तीसरे लाइन पर तीसरे लाइन पर हम लोग ने एक फिर दो फिर दीन चार पाच, छे, ठीक है, और दो पर, साथ, आरे, आट, पर, फिर, एक, दो, तीन, तीसरे लाइन, पर जोइन कर लेना है, ऐसे करके हम लोग, हर तीसरे लाइन बाद बाद पा, हमेंई से बढ़ना आ है, तो पहले हम लोग इसको बना लिते हैं, ये बाद में बैट जाएगा, ठीक है, टो देखेए, दोस्तों मैंने पूरा, कंप्लीट कर लिया है यह लाइन यह देखिए अभी मैं इसको जॉइन कर दूंगी ठीक है यह देखिए यह आपर यह देखिए मैंने एक बार में जॉइन कर दिया ठीक है फिर स्लिप स्टिच करेंगे एक स्लिप स्टिच फिर दो तीन चार ठीक है चार हो गया अभी एक दो तीन चार पांच छे ठीक है साथ साथ चीन लेने के बाद फिर हम लोग एक दो तीन चार चौथी लाइन पर हम लोग फिर स्टिच को जॉइन कर देंगे यह अभी ऐसा कुछ दिखेगा ठीक है फिर एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ वे लाइन पर फिर हम लोग एक दो तीन चार चौथी लाइन पर हम लोग इसको जॉइन करते हैं एक काम करते हैं हम लोग आठ चिन ले लेते हैं आठ ती है फिर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ फिर इसको joint फिर ऐसे करके हम लोग पूरा joint कर लेंगे हर इक तरफ, ठीक है तो देखिए दोस्तों मैंने ये complete कर लिया है line अभी इसको हम लोग join कर लेंगे तो जहाँ पर हम लोग ने first join किया था वही पर हम लोग दुसरा भी join कर लेंगे, ठीक है तो पर्ले हम लोग अभी यहां पे हम लोग ने यह ले लिया है अभी हम लोग यहां पे इसको काट लेंगे हम लोग मिक्स्ट कलर यूज़ करेंगे तो इसलिए हम लोग यह काट लेते हैं और यह धावे को हम लोग सैट कर लेते हैं और दूसरा कलर हम लोग यह कलर यूज़ करेंगे ठीक है अभी दूसरा यह कलर यूज़ करेंगे तो देखिए दोस्तों हम लोग ने दूसरा कलर अभी हम लोग यूज़ करेंगे तो यह थोड़ा ज्यादा ऐसे करके पकर लीजिए आप हाग तुर से और इसको ऐसे मोर की अंदर के चरफ और यह बैक में जो धागा पहले वाला धागा को खीच लीगे ठीक है अभी ऐसे करके एक तो तीन चेन हो गया हम लोगा अभी यहीं पर हम लोग और डबल कोशेट बनाएंगे दो हो गया तीन ठीक है चार फाच छे साथ हाओ अटiva कमें लोग दॉसे करके है चार दो करके चार आओा स्वहा जो फ्लाओ उर करके है उत्ष घ्ट्स. यह अभी कुछ ऐसा दिख रहा है, अभी हम लोग हर जगह पे दस-दस करके हर इक लाइन पर बनाएंगे, ठीक है? काψ के बुट्स, कि दूग्ट, जर्श्स, के लोगो, जर्श्स, के जूग dizer entering the student at the Deaf करके जे तूग्स, कर दीक हम लोगा है, अज्विए, जोग्ष्य।, के वोगोगों सक्रके साथिख गपनैं़र कार्स हैंशर करके साथार्ब।, के जैर दूग्स, के जाआएं़र के जूब दस तो पहले हम लोग इससे करके बना लेते हैं देखिए दोस्ता हम लोग नहीं कम्प्लीट कर लिया है अभी इसको हम लोग जाइन कर देंगे तो हम लोग इसको जाइन कर देते हैं ठीक है अभी हम लोग एक तो तिन चार ले लिया अभी हम लोग एक छोर के नेक्स्ट में हम लोग फिर से बनाएगे ठीक है फिर हम लोग एक चेन लेंगे फिर नेक्स्ट में सारी हम लोग दो चेन लेंगे ठीक है फिर एक को छोड़के इसमें हम लोग तो देखिए हम लोग फिरसे एक दो चेन लेया फिर एक कैप छोड़के फिर निक्स्ट में फिर एक दो चेन फिर एक कैप छोड़के निक्स्ट में ऐसे करके अभी यह लाइन कंप्लिट करनी है हमें ठीक है तो पहले यह लाइन कंप्लि देखिए दोस्तों हम लोगों ने यह complete कर लिया अभी एक दो तिन चेन फिर यहां पे दो बार डबल पॉशेट यह एक दो डबल पॉशेट फिर यहां पे एक डबल पॉशेट फिर यहां पे दो बार डबल पुशिट एक दो फिर यहां पे एक बार डबल पुशिट एक फिर यहां पे दो बार डबल पुशिट एक दो फिर यहां पे एक बार डबल पुशिट ऐसे करके हमें यह लाइन भी खत्म कर लीनी हैं दिख रहा है आप लोग पहले एक यह लाइन की हिसाब से और यह गैप में दो बार ठीक है यहां पर दो बार करना है फिर यह लाइन के ऊपर एक और बार तो ऐसे करके यह दीरे दीरे बैट जाएगा ठीक है तो पहले हम लोग यह लाइन खत्म कर लेते हैं तो देखिए दोस्तों मैंने यह लाइन भी कम्प्लीट कर लिए अभी इसका हम लोग जोइन कर देंगे देख रहे हैं अभी हम लोग एक तो तीन चार पांच चैन फिर से लेंगे जैसे हम लोग नहीं यहाँ पर किया था सेम लाइन हम लोग एक गैप छोड़के फिर नेस्ट में फिर से डबल कोशेट फिर एक तो चैन फिर एक डबल कोशेट फिर एक दो चैन फिर एक गैप छोड़के फिर नेस्ट में हम लोग फिर से यह लाइन भी कंप्लीट कर लेते हैं पहले तो देखिए दोस्तो मैंने यह राउंड खत्म कर लिया है मैंने इसको जोईन भी कर दिया है अभी हम लोग यहाँ पर एक दो तीन चैन बना लेंगे फिर यहाँ पर इस गैप में हम लोग एक डबल कोशेट बनाएंगे और फिर हम लोग फिर यहाँ पर यह जो है इसके अंदर यह जो गैप दिख रहा है यह इसके अंदर से अभी हम लोग इसको फिर से बनाएंगे फिर नेक्स्ट में और एक बार फिर यहाँ पर भी और एक बार ऐसे करके हम लोग यह राउंड भी कंप्लीट कर लेंगे ठीक ह तैसे करके पहले मैं यह राउंड कंप्लिट करती हूं फिर मेरे नेक्स राउंड के लिए आप लोगों को दिखा रही हूं ठीक है कि दगे दोस्तों हम लोगने राउंड कंप्लिट कर लिया अभी हम लोग इसको जॉइन करते हैं देखिए अभी हम लोग इसको जॉइन करते हैं दीजिए अभी हम लो नासे फिर यहां पर दीजिए एक दो तीन तीश्रे लाइन अपर हम लो एक दो तीन चार पाच छे साथ और एक आठ फिर जहां पर लिया हम से एक दो तीन तीश्रे के तीन चोड़ के फिर नेक्स्ट में अभी ऐसे करके हम लोग आरी किसरे लाइन पर एक दो तीन को छोड़ें फिर ऐसे करके हम लोग यह राउंड कंप्रेट करेंगे दो तीन चार पाच छे छे सावन और एट अभी फिर से एक दो तीन तीश्रे रेंबर से हम लोग इसको अभी ऐसे करके हम लोग यह राउंड पूरा कंप्लीट कर लेते हैं पहले देखिए दोस्तों हम लोग ने यह राउंड कंप्लीट कर लिया मैं नहीं हना आट ले लिया है डवर कोसेट यहां पर यहां पर हम लोग इसको जॉइन कर यह देखिए एक स्लिप स्टीच लेंगे फिक हैं दो तीन चार पाच पाच एक तो तीन चार पाथ चार शाथ आट ठीक है फिर यहां पर हम लोग एक तो तीन चार चौती नंबर पर हम लोग इसको जॉइन कर देंगे यह देखिए फिर हम लोग फिर से डबल खोशट लेंगे दो तीन चार पाथ छे साथ आट ठीक है फिर एक तो तीन चार चौत नंबर पर फिर से हम लोग जॉइन कर देंगे ऐसे करके chain बना के हम लोग यह join कर लेंगे ठीक है तो देखिए मैंने यह complete कर लिया है यह line यह देखिए अब इसको मैं join कर दूँगी यहाँ पर अब इसको हम लोग काट देंगे अब मैं इसमें दूसरा कलर यूज करूँगी तो यह पिंक कलर ले रहे हूं यहाँ पर देखिए डबल कोशेट एक दो तिन्य कार पात् छे, साथ, आठ, नो, दोस, क्यादा, बेर, बाड़ा होबिया, आभी हम लोग फिशे, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दोस, ग्यादा, और एक, बारा, ऐसे करके हम लोग हर लाइन पे, हम लोग बना के खत्म होते हैं, तो यह लाइन पहले खत्म कर लेती हूं, मैं, तो देखी दोस्तों, यह लाइन हम लोग ने complete कर ली है, Dieses फर्स्ट, यहाँ पर हम लोग इसको जाइन कर देता है, ठीक है हम लोग ने इसको जाइन कर दिए तो दिखिए एक कुछ अभी ऐसा दिख रहे है यह दिरे-दिरे बैट जाएगा प्राब्लम नहीं है यह देखिए यह कम्प्लीट होने पर फिर यह बैट भी जाएगा ठीक है तो अभी हम लोग एक दो तीन चार पांच पांच चेन फिर हम लोग एक को छोर के नेक्स्ट में फिर फिर से एसे पहले भी किया था वैसे हम लोग फिर से एक दो चेन गैप फिर एक छोड़ के फिर नेक्स्ट में फिर एक दो चेन छोड़ के फिर नेक्स्ट ऐसे करके अभी यह राउन हम लोग कम्प्लिट कर लेंगे ठीक है तो देखिए दोस्तों हम लोग यह क्लियर हो गए तो अभी यह लाइन हम लोग इसमें जॉइन करतेंगे एक तो फिर तीन चेन यह देखिए अभी यहाँ पर दो फिर यहाँ पर फिर से इसमें लोग ने पहले भी किया हुआ था एक दो एक फिर यहाँ पर यहाँ पर फिर यहाँ पर दो बार ऐसे करके अभी यह लाइन भी हम लोग कम्प्लेट करते हैं ठीक है देखिए दोस्तों तो अभी यह लाइन खतम होने को आया है अभी लास्ट हम लोग एक टबर को सिट बना लेंगे अब इसको हम लोग एक दो तीन तीस्रे लाइन पर हम लोग इसको लेख सकता है, तीसरे नंबर पर जो है इसमें हम लोग इसको जाइन कर देंगे, ठेक है, ये दिकर जाइन कर दिया, अभी फिर से एकई गया लिएसे पहले यहाँ पर लिया था वैसे करके एक छोड़ के next में हम लग फिर से double crochet पिर एक दो chain पिर एक gap छोड़ के फिर next में फिर से एक double crochet टीक है फिर 12 चैन फिर एक छोड़ के double crochet ऐसे करके हमें यह बनाना है ठीक है दोस्तों देखिए मैं एक बार में ऐसा और एक बार बनाना है फर्स्ट ऐसा यह लाइन बनाने के बाद फिर से ऐसे करके एक लाइन और बनाना है फिर यह लाइन बनाना है ठीक है जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर जैसे हम लोग ने द दो बार बनाया था, यहां पे एक फिर दो अभी यहां पे तीन बार बनाना है, ठिक है, एक हमने बना दियां, यह भी बना रहे हैं, फिर और एक रौंड यह बाला होगा, फिर नेक्स्ट में यह होके, फिर लास्ट कर लेती हूँ ठीक है देखिए दोस्तों हम लोग ने ये राउंड कम्प्लीट कर लिया है ये देखिए मैंने जोईन भी कर लिया है अभी यहां पर हम लोग जैसे हम लोग ने यहां पर क्या था वैसे डिजैन अभी यहां पर यहां पर यह देखिए अभी यहां पर तीन तो, तीन, जार, पाच, छे, छे, साथ, आठ, यहां से, फिर यहां से, तीन, गैप छोड़के, एक, दो, तीन, चार, पाच, पाच, तो, देखी छे, फिर यहां साथ, और एक, आठ, अठ, अभी ऐसे करके, हम लोग, पुरा, लाइन, कॉबर करेंगे, तो, पहले, मैं यह लाइन, कर लेती हूँ, तो, देखी दोस्तो, हम लोग नहीं यह जाइन कर लिया है, अभी हम लग स्लिप स्टिच लेंगे, एक, दो, तीन, चार, सेंटर में आ जाएंगे, देखी सेंटर में आगें, अभी हम यहां से एक, तो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, आट चैंप लेंगे, फिर एक, तो, तीन, चार, चौथे नमडर पर हम लोग इसको जोइन करतेगे, फिर यहां से एक, दो, तिन, चार, पाच, छे, साथ, और आठ फिर यहां पे एक, दो, तीन, चार, चौते नमबर पे हम लोग उसको जोईन करते हैं फिर एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, और एक, आठ तो फिर हम लोग एक दू तिन चाथ चौत नमबर पर इसको जोईन कर देने तो देखिए यह कंप्लीट हुगिया तो यह लाइन हम लेप नहां पर कंप्लीट करेंगे ऐसे करके यह हम लग ने पहले भी बनाया है यह से करके यह हम लोग complete कर लेंगे पहले मैं बना लती हो तो देखिए दो यह complete हो गया तो मैं यह नहीं वह आगा काट रही हूं नहीं दूसरा color code करेंगे तो मैं नहीं दौर काट लिया और इसे सब्चादूंगी अभी निक्स्ट में यह लाइट पिंक लियुक्छी अभी इसको मैं इसमें यह करके फिर यह कर से बनाऊगी मेर मेर कालर भी होगा इसका रहात मैं और नहीं बनाऊगी दूसरा कलर नहीं लगा हुई तो पहले मैं इसे अटाच के लेती हूं यहां पर फिर एक दो तीन होगे अभी यहां पर दो डबल कोशेट तीन चार पाच छे साथ आट नो दस लहीं तो हम लोग यहां पर दस लिये हैं तो जैसे के हम लोग जालते हैं कि हम लोग यह राउन में कितना लिये थें सेगेंद लाइन में एक तो तीन चार पांट छे साथ आथ नौ दस ग्यारा बारा ट्वेल लिये थे तो हम लोग यहाँ पे भी ट्वेल भी लेंगे ठीक है ग्यारा और एक बारा फिर यहाँ पे भी सेम डबल पोशिट दो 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 8 9 10 11 और 12 ऐसे करके यह लाइन हम लोग कम्प्लीट कर लेंगे अभी कम्प्लीट करने के बाद फिर से हम लोग ऐसी लाइन यह वाला लाइन जो हम लोग यह गैप देखें दो चीम छोगे फिर एक डबल कोशेट यह लाइन फिर से इसके उपर जैसे यहाँ यहाँ पर हम लोग बनाए थे फिर यह वाला लाइन फिर और एक बार यह और एक बार यह मतलब हम लोग फिर से ऐसे यहाँ पर जितने बनाए थे एक दो तीन चार ठीक है यह वाला पांच टोटल पांच लाइन फिर से हम लोग यहाँ पर बनाएंगे तो जैसे पहले हम लोग अभी जो लाइन हम लोग बना रहे हैं, वही लाइन ये है, फिर next एक gap, दो chain छोड़ के फिर वो वाला, फिर next में ये वाला लाइन, फिर ये, फिर ये, ऐसे बना के ये लाइन हम लोग complete कर लेंगे पहले, फिर मैं last में दिखाऊंगी आप लोगों को, ठीक है, तो पहले मैं य पास्ट लाइन आप लोगों को फिर से दिखाऊंगी ठीक है देखिए दोस्तों मैंने यह राउंड खतम कर लिया है मैंने यह आप एक बैटन भी बनाया है तो यह मैं भी आपको दिखाऊंगी तो जैसे पहले देख लीजिए कि पहले मैंने जो यह वाला दिखाया था आप ल एक ढबल कोशित यहां पर एक के उपर डबल कोशित औरह यहां पर एक इप के ऊपर करना है फिर है यह पर जेसे दो बार करना है ठीक है एक दो ये वाला भी दो बार ठीक है अभी हम लोग नेक्स्ट ये डीजैन पो आ गए है तो ये डीजैन मैंने जिसे लिया है लिखा रही हूं मैं आपको अभी देखिए यहां से मैं जैसे पहले भी बनाई थी एक यहां पर देखिए एक तो तीन तीसरे नमबर पर जो है वहां पर हम लोग स्टार्ट करें तीसरे नमबर पर ऐसे एक बार डबल कोशेट फिर एक गयाप चेन लेना है फिर एक डबल कोशेट फिर और एक बार डबल कोशेट फिर एक चेन ऐसे करके छे बार हम लोगों को बनाना है डबल कोशेट यह देखिए चार बार हो गया है और यह एक डबल कोशेट पांट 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 और एक छे शिक्स टाइम हम लोगों को डबल कोशेट ऐसे करके बनाना है फिर यहां से एक दो तीन तीसरे नमबर पर हम लोग इसको जोइन करतेंगे देख सबते हैं फिर यहां पर हम लोग एक स्लिप स्टीच फिर दूसरा स्लिप स्टीच फिर तीसरा फिर चौर था फिर पाच और छे मतलब छे बार हम लोगों को ऐसे करके प्रड़ स्टीच लेना से देखिए मैं यहां से स्टार्ट किया था जैसे यहां पर इसे start किया मैंने यहां से start किया फिर चैन लिया डबल गोशेट और एक एक करके chain gap दिया था फिर यहां पर देखिए मैंने यहां पर भी छे बार किया है ठीक है slip stitch अब यह ऐसे करके मैं यह round complete करूँगी यहां से भी जैसे मैं दिखा रही हूं आप लोगो देखिए यहां से भ double crochet, फिर एक chain, फिर और double crochet, फिर और एक chain, फिर और एक बर, ऐसे करके, हम लोग यह line भी complete करेंगे, अगर आप लोगों को यह चीज एक color में बनाना है, तो आप एक color में भी बना सकते हैं, problem नहीं है, मेरे पास color shade था, इसलिए मैंने यह pink shade में बनाया है, देखिए यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच हो गया अभी और एक लास्ट है ठीक है छे वर हो गया अभी यहाँ से एक, दो, तीन, तीसरे नमबर पे हम लोग इसको जोइन कर लेंगे फिर यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच छे, देखिए ऐसे करके हम लोगों को यह राउंड कंप्लीट करनी है तो पहले मैं यह फिनिश कर लेती हूँ फिर मैं आपको दूसरा नेक्स लाइन दिखा रही हूँ ठीक है तो देखिए दोस्तो हम लोगों ने यह लाइन खतम कर लिया है मैंने यहां तक बनाया और यहां पर देखिए मैंने सिर्फ स्लिप स्टीच तीन तक ही लिया है ठीक है यहां पर एक तो तीन तीन चेन तक ही मैंने यह लिया हुआ हुआ है स्लिप स्टीच अभी यहां से हम लोग यह जो फर्स्ट है जहां पर फर्स्ट है यहां पर दो बार डबर कोशेट बनाएंगे दो ठीक है फिर नेक्स्ट में भी फिर से एक दो एक दो विर एकDD। फिर दो विर एकDD। है दो फिर एकड कर दो और एक दो अभी देखिए मैंने ये खतम कर लिया है अभी देखिए यहाँ पर यहाँ पर भी हम लोगों को दो बार लेना है ठीक है एक बार और एक दो बार ठीक है यहाँ पर लेने के बाद देखिए यहाँ पर एक दो तीन तीसरे लाइन पर यहाँ पर खतम हो रहा है यहाँ पर हम लोग इसको जोइन कर लेंगे ठीक है तो जोइन करने के बाद यह कुछ अभी ऐसा दिख रहा है ठीक है अभी नेक्स्ट में में भी हम लों यहां से फिर यहां पर दो बार टीक है एक दो फिर नेक्स्ट में भी एक दो करें तो देखें दोस्तों फिर से हम लोगने यह राउंड भी कम्प्लिट के लिए अभी एक दो तीन तीसरे लाइन पर अभी हम लोग पिस और जयन करने तो यह जयन किने के बात अभें हर लाइन पर ऐसे करके हम लोग यह लाइन को प्रीट करेंगे हर एक के उपर हम लोग नेक्स्ट ऐसे करके पैटल बनाएंगे तो अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आये हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर और भी ज्यादा वीडियो आपको देखनी है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब ज